तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूँ 1.18 के माइनक्राफ्ट के एक और न्यू और धमाकेदार टिकटॉक हैक में। जी हाँ, मैं आपके लिए लेके आ चुका हूँ एक और नया डायमंड, जी हाँ डायमंड टिकटॉक हैक, जिसे आप लोग अपने माइनक्राफ्ट के वन पॉइंट लेटेस्ट अपडेट में यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना, पूरी वीडियो देखिएगा और मैं आपको जो टेक्निक बताऊंगा, आपको बस इसी टेक्निक की मदद से आप भी अपने माइनक्राफ्ट में जो है ढेर सारे आप लोग अपने लिए अनलिमिटेड आप लोग डुप्लीकेटर ग्लिच का यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको दो ब्लॉक डिग करना है, उसके बाद ऑब्सीडियन यूज़ करना है। यहाँ पे आपको एक पोर्टल बना लेना है। तो आपको इस तरह का पोर्टल बना लेना है। पोर्टल बनने के बाद आपको यहाँ पे ये वाला ब्लॉक डिग करना है। यहाँ पे आपको एक पिस्टन लगानी है इस तरह से। उसके बाद आपको यहाँ पे एक और डिस्पेंसर रखना है, आपको यहाँ पे डिस्पेंसर रखना है और ये थोड़ा सा अलग है तो आप इसे स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ नीचे आना है, यहाँ पे आपको नीचे आ जाना है। उसके बाद यहाँ से आपको तीन ब्लॉक डिग कर लेना है। अब आपको यहाँ से आगे की तरफ डिग करना है, तो आप यहाँ से आगे की तरफ डिग कर लीजिएगा। तो आपको इस तरह से आगे की तरफ जो है डिग करते जाना है। डिग करते जाइए, डिग करते जाइए, डिग करते जाइए। आपको यहाँ पे एक रूम बना लेना है, अपने हिसाब से आप रूम बना लीजिए। तो उसके बाद आपको यहाँ पे वाटर लेना है, वाटर को आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद आपको एक एक ब्लॉक इस तरह से लगा देने ताकि ये पूरा कवर हो जाए। अब देखिए यहाँ पे वाटर हमारा यहाँ तक आ रहा है, तो हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें एक सोल्टर एरिया बनाना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये वाला ब्लॉक तोड़ेंगे और यहाँ पे हम लगाएंगे हॉपर। तो हॉपर आप ले लीजिएगा और हॉपर को यहाँ पे इस तरह से कनेक्ट कर दीजिए। कनेक्ट होने के बाद ये वाटर यहाँ तक आएगा, हॉपर के आखिर तक ये आना चाहिए। उसके बाद आपको ये वाला स्टोन तोड़ना है, ये वाला स्टोन तोड़ना है और यहाँ पे आपको एक चेस्ट लगा देनी है। आप दो चेस्ट का भी यूज़ कर सकते हो इस तरह से। उसके बाद यहाँ पे आप अपने हिसाब से ऊपर जाने के लिए एक एरिया बना लीजिए। तो आप यहाँ से चेयर बना सकते हो इस तरह से। बनने के बाद ये कुछ इस तरह से बन जाएगा और पूरा कंप्लीट होने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे आना है। यहाँ पे आपको एक दो ब्लॉक छोड़ के एक ब्लॉक आपको इस तरह से और इस तरह से आपको लगा देना है पूरा। तो आप इसे पूरा फिल कर दीजिएगा। मैं सजेस्ट करूँगा कि आप इसे एक प्लेन एरिया में बनाइएगा, तभी ये वर्क करेगा। तो इस तरह से पूरा इसे कंप्लीट करने के बाद तो आप लोग देख सकते हो इस तरह से ये बन जाएगा। बनने के बाद यहाँ पे आपको एक, एक रिपीटर लगाना है, इसके नीचे आपको रेड टॉर्च लगाना है इस तरह से, और यहाँ पे आपको लीवर लगाना है। उसके बाद रेड डस्ट लेनी है, रेड डस्ट को यहाँ पे रखना है, इस तरह से वर्क करेगा। यहाँ पे एक ब्लॉक रखना है इस तरह से, उसके ऊपर भी आपको रेड डस्ट, नीचे रेड डस्ट, इस तरह से आपको रेड डस्ट डालनी है। और यहाँ पे आपको दोबारा से रिपीटर लगाना है, दो ब्लॉक आगे चले जाना है, एक रिपीटर, एक दो तीन, इस तरह से तीन लगा देने। अब बहुत सारे लोग इस तरफ से लगा देंगे तो वो काम नहीं करेगा, तो आपको उधर से ही लगाना है जैसे मैंने इसे लगाया है। उसके बाद रेड डस्ट से इन दोनों को भी कनेक्शन कर देना है, इस तरह से ये काम करेगा। अब आपको यहाँ से लीवर को ऑफ करना है। लीवर ऑफ करने के बाद अब आपको चाहिए एक, आपको एमरल का, एमरल का जो और होता है और ही आप यूज़ कीजिएगा। अगर आप एमरल ब्लॉक यूज़ करोगे तो ये काम नहीं करेगा, तो आपको और लेना है, वो भी एमरल का, एमरल और आपको लेना है और उसे आपको यहाँ पे इस तरह से लगाना है। तो ये इस तरह से लग जाएगा। लगने के बाद अब आपको यहाँ पे क्या करना है, अब आपको जो है यहाँ पे, तो दोस्तों और लगने के बाद आपको यहाँ पे आना है और इस वाली, ये वाली जो आपको दिख रहा है इसके अंदर आपको डालना है वाटर और एक फिल एंड स्टील आपको चाहिए तो वो हम ले लेते हैं यहाँ से और उसे आपको इसके अंदर डालना है। उसके बाद आपका ये मशीन पूरी तरह से रेडी है, आपको एक्टिव करना है और इस तरह से ये काम करेगा। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे अगर ये वर्क नहीं कर रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आना है और ये वाले बटन को एक बार फ्लिप कर देना है, तो ये मशीन ऑटोमेटिक काम करना, तो ऑफ कर दीजिए इसे। ऑफ करने के बाद आपको ये बटन एक बार फिल करना है, दोबारा से इसे ऑन करना है, तो ये अब वर्क करने लग चुका है। ये आप देख सकते हो इस तरह से ये काम करेगा। और आप अगर चेस्ट के अंदर देखोगे तो आपके जो एमरल है वो यहाँ पे डुप्लीकेट होंगे। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे हमें जो है एमरल भी डुप्लीकेट होना शुरू हो चुके हैं। तो इस तरह से आप अपने लिए अनलिमिटेड एमरल ग्लिच का यूज़ करके आप अनलिमिटेड एमरल फार्म बना सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। और इसी तरह की मज़ेदार टिकटॉक हैक्स के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।